Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Tata Technologies Limited guys इस आईपीओ का आज के दिन लिस्टिंग होने जा रही है। टी प्लस थ्री टाइमलाइन को फॉलो करके आज के दिन लिस्टिंग की जा रही है। तो हम लोग जानेंगे इसका लिस्टिंग गेन कितना, मतलब कितने रुपीज़ का gmp चल रहा है, किस प्राइस पे लिस्टिंग होगा, गेन कितना मिलेगा, मतलब कितने परसेंट की प्रॉफिट मिलेगी, और जो अलॉटीज मतलब जिनको अलॉटमेंट हुआ वो इसको होल्ड करे या फिर प्रॉफिट बुक करके निकल जाए, और या फिर इसमें फ्रेश एंट्री आज के दिन लेना चाहिए या फिर नहीं, इन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देखिए, आईपीओ जो है 3042 करोड़ का बुक बिल्ड इशू आईपीओ, और ये फुल्ली ऑफर फॉर सेल, मतलब कि इसमें कोई भी फंड जो है सो कंपनी के पास नहीं जाएगी, बल्कि ये फंड्स इन्वेस्टर्स के पास जाएगी। अलॉटमेंट डेट आज का रखा गया है तीस नवंबर का, और बीएसई एनएसई दोनों में लिस्टेड हो रहा है, जो कि टी प्लस थ्री टाइमलाइन पर लिस्टेड हो रही है। फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर शेयर की प्राइस बना, थर्टी शेयर्स की लॉट साइज है। वहीं अगर हम बात करेंगे इस प्रोमोटर्स का, तो टाटा मोटर्स लिमिटेड इसके प्रोमोटर है, और प्री इशू होल्डिंग 66.79% का और आफ्टर अलॉटमेंट 55.39% की होल्डिंग्स देखने को मिला है। देखिए यहाँ पे Tata Technologies का जो प्रोमोटर होल्डिंग है ना, post IPO major holding stake जो है सो प्रोमोटर के पास रहेगी 55.39% का। एंकर इन्वेस्टर से 791 करोड़ का फंड रेज कर चुका है, जो कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं गाइज। और अगर हम इसके लिस्ट की बात करें तो इसमें बहुत सारे एंकर इन्वेस्टर है, देख सकते हैं फिडिलिटी फंड है, एसबीआई म्यूचुअल देख सकते हैं, आईसीआईसीआई है, Regents of in University of California है, गवर्नमेंट पेंशन ग्लोबल है, बहुत सारे इसके जैसे यहाँ पे फंड हाउस है जो कि इसमें अप्लाई किए हैं, जो कि आप लोग देख सकते हैं। और अगर हम बात करेंगे इस कंपनी में एंकर इन्वेस्टर की बात करें तो SBI multi asset allocation fund है, ICICI Prudential, Nippon Life India है, आदित्य बिरला है, फ्रैंकलिन कोटक है, बहुत सारे मतलब कि एंकर इन्वेस्टर भी इसमें जो है सो अप्लाई किए हैं, एंकर इन्वेस्टर है। और अगर हम म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर की बात करें तो म्यूचुअल फंड जो है इसके अगर हम लोग देखेंगे तो यही सभी इसमें म्यूचुअल फंड और एंकर इन्वेस्टर है, जो कि बहुत बड़े बड़े इसके फंड हाउस है जो कि इसमें अप्लाई किए हैं। अब अगर हम बात करेंगे जिसका सब्सक्रिप्शन अगर देखिए तो क्यूआईबी से बहुत ही स्ट्रॉन्ग सब्सक्राइब था 203 टाइम्स का, एचएनआई बहुत ही स्ट्रॉन्ग सब्सक्रिप्शन 62 टाइम्स का, लेकिन यहाँ पे रिटेल में 16.5 टाइम्स का स्ट्रॉन्ग था, एम्प्लॉय भी यहाँ पे अच्छी का सब्सक्रिप्शन, लेकिन टोटल यहाँ देखें तो 69.43 टाइम्स के सब्सक्रिप्शन है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है। GMP four hundred thirty three rupees पे चल रहा है और नाइन हंड्रेड थर्टी थ्री रुपीज़ पे लिस्टिंग होने के चांस और 86% की लिस्टिंग मिलने जा रही है। और गाइज अब तक का ये आईपीओ जो है अब तक का मैक्सिमम gmp पहुंच रीच कर चुका है और इसके अकॉर्डिंग बहुत ही स्ट्रॉन्ग लिस्टिंग मिलने की उम्मीद है। वहीं अगर हम बात करेंगे इस कंपनी का बिजनेस अगर देखिएगा तो ये नाइनटीन फोर में नाइन्टी फोर में इनकॉर्पोरेट किया गया था, जो कि global engineering service company provide करती है, प्रोडक्ट डेवलपमेंट और डिजिटल सॉल्यूशंस प्रोवाइड करता है। और यहाँ पे कंपनी का स्ट्रेंथ अगर देखा जाए तो 11,000 से भी ज़्यादा इसके एम्प्लॉयज़ है इसके पास, और लगभग 27 कंट्रीज में इसकी ग्लोबल प्रेजेंस एस्टैब्लिश कर चुका है। और 21 से 23 के फिनेंशियल तक लगभग 30% सी ए जी आर के साथ ये जो सो एनुअल ग्रोथ देखने को मिला है। कंपनी का रेवेन्यू ग्रोथ हुआ थर्टी परसेंट सी के साथ, जो कि बहुत अच्छी ग्रोथ है। तो अगर हम फिनेंशियल देखें ट्वेंटी वन में twenty four hundred twenty five crore का revenue two hundred thirty nine crore का प्रॉफिट है। ट्वेंटी टू में thirty five hundred seventy eight crore का revenue four hundred thirty six point nine crore का प्रॉफिट है। ट्वेंटी थ्री में forty five hundred one point nine crore का रेवेन्यू और six hundred twenty four crore का प्रॉफिट है। और फर्स्ट हाफ ट्वेंटी फोर में twenty five hundred eighty seven crore का revenue three hundred fifty one point nine crore का प्रॉफिट है। तो गाइस कंपनी का फिनेंशियल अगर देखें, जैसे मैंने बताया कि रेवेन्यू कॉन्स्टेंटली ग्रोथ देखने को मिला है, लगभग थर्टी पर थर्टी परसेंट के सी के साथ जो है कंपनी का रेवेन्यू ग्रोथ हुआ, बहुत अच्छी ग्रोथ है। प्रॉफिट भी फोर्टी टू परसेंट इंक्रीज किया। और इसकी जो प्राइस बैंड रखी गई ना फिनेंशियल के अकॉर्डिंग और टाटा लेगेसी के अकॉर्डिंग रीजनेबल प्राइस में इसकी आईपीओ आई थी, लेकिन लिस्टिंग बहुत स्ट्रॉन्ग दे रही है। देखिए अब बात करते हैं जो इसमें अलॉटीज, मतलब जिनको अलॉटमेंट हुआ तो वो क्या करे। देखिए जिनको अलॉटमेंट हुआ था ना, अगर आप इसमें टाटा की लेगेसी कंपनी गाइस, टाटा की कंपनी है और टाटा की कंपनी में गाइस बहुत ज़्यादा जैसे क्रेज रहता है, क्योंकि एक तरह का इन्वेस्टर फ्रेंडली कंपनी बन चुका है और लिस्टिंग होने के बाद बहुत स्ट्रॉन्ग लिस्टिंग मिल रही है। तो अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते, एकदम रिस्क नहीं लेना चाहते, तो गाइस आप प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं एट्टी सिक्स परसेंट की। और मेन लाइन आईपीओ अभी टाटा की आईपीओ में इतने लिस्टिंग मिलना बहुत बड़ी बात है गाइस, तो आप इसमें प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। लेकिन आप थोड़ी बहुत रिस्क लेना चाहते हैं तो आप इसमें फिफ्टी परसेंट का जैसे स्टेक जो आपका जो शेयर्स होगा फिफ्टी परसेंट शेयर, जैसे थर्टी शेयर्स की लॉट साइज है, तो आपको आप फिफ्टीन शेयर्स को जो है सेल कर दीजिए और उसके बाद जो है फिफ्टीन शेयर्स को होल्ड कीजिए। और फिफ्टीन शेयर्स को सेल करने के बाद आपका जो प्रॉफिट बुकिंग हो जाएगा, कुछ प्रॉफिट भी आपके निकल जाएंगे और आप इसमें होल्डर भी बन जाएंगे, शेयर होल्डर भी बन जाएंगे, फिफ्टीन शेयर्स आपके पास होल्ड कर लेंगे। और अगर आप इसमें एंट्री लेना चाहते हैं गाइस तो आप एंट्री ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर आप लॉन्ग टर्म में एंट्री लेना चाहते हैं तो ही आप एंट्री लीजिए। और अगर आप यहाँ पे शॉर्ट टर्म के लिए एंट्री लेना चाहते हैं तो मैं कहूँगा आप शॉर्ट टर्म में वेट कीजिए, लेकिन लॉन्ग टर्म में आप एंट्री ले सकते हैं। और जो फिफ्टी परसेंट की जो शेयर्स होगी गाइस, जो आप होल्ड करेंगे अलॉटीज़ वाले, वो फिफ्टी शेयर्स को जो है सो फिफ्टी परसेंट का शेयर्स को जो है फिफ्टीन शेयर्स को ये आप आने वाले नेक्स्ट क्वार्टर रिजल्ट तक जो है सो होल्ड कर सकते हैं। दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट तक पब्लिश होने तक आप इसको होल्ड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस अगर देती है, रिजल्ट पब्लिश करती है तो इसमें शेयर्स में और भी तेज़ी आ सकती है। तो गाइज अब हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट तो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.